Hey everyone, good afternoon, good morning, good evening. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. COA 2.0 जो सेकेंड वर्जन है हमारा, उसमें अभी तक हम देख चुके हैं मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन में कि मेमोरी कैसे एक्सेस होती है और उसका एड्रेसिंग किस तरीके से काम करता है। फिर हमने देखा मेन मेमोरी क्या होती है, RAM, ROM, उसके टाइप्स और फिर उनका यूसेज क्या होता है, ये सब हमने देख लिया है। आज हम बात करेंगे RAM और ROM की चिप कैसे डिजाइन होती है और उसमें एक स्पेसिफिक सिग्नल काम करता है जिसका नाम होता है Chip Select, ये कैसे काम करता है। तो ये सारी चीजों के बारे में आज हम बात करेंगे और बड़े इंटरेस्टिंग से टॉपिक्स हैं, क्योंकि इससे, जी हां दोस्तों, इससे और एक और जो टॉपिक मैं आज बताने वाला हूं अभी सीक्रेट है, उससे दो पिछले तीन साल में दो क्वेश्चन आ चुके हैं, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, फोकस उस तरफ हमें रखना ही पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। Before I start let me introduce myself उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। My name is Vishvadeep Gothi and I am working as a channel leader for this YouTube channel. I have written GATE exam multiple times, my ranks, masters, experience, everything is here. आप सब लोगों को पता है कि आप लोग तैयारी कर रहे हैं gate की और उसके लिए चाहिए क्वालिटी एजुकेशन, उससे मिलेगा आपको बेस्ट करियर। और यही तो गोल मेरा भी है कि आपको मिले बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन, आपको मिले अच्छा कॉलेज का एडमिशन या पीएसयू या एक अच्छा करियर। दोनों मैं और आप मिलके और एक ही तरफ एक ही गोल के लिए मेहनत कर रहे हैं, तो इस मेहनत को क्यों ना और ज्यादा डिटेल में लेके जाया जाए। मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूं आपको इस चैनल के थ्रू खूब सारा पढ़ाने की, ताकि आप लोगों को किसी भी चीज की कमी न रह पाए और साथ ही साथ आप लोगों को और भी मेरी तरफ से मिलेंगे स्पेशल क्लासेस और फ्री क्लासेस अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे भी। गो टू unacademy डॉट कॉम या फिर अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड करके ये gate ESE category में अकाउंट बनाओ, मेरा प्रोफाइल सर्च करो, उसको फॉलो कर लो और मेरी प्रोफाइल में मिलेंगी आपको स्पेशल क्लासेस। ये special classes hundreds of classes already हैं जो मैं ऑलरेडी ले चुका हूं। जितनी भी क्लासेस मैं ऑलरेडी ले चुका हूं उनकी लिंक यहां मिल जाएगी, यहां पे से एक्सेस कर लो। और भी बहुत सारी स्पेशल क्लासेस मैं लेने वाला हूं आगे। एक बहुत स्पेशल स्पेशल क्लास होने वाली है जिसमें मैं 2:45 पीएम पे, कब, वेंसडे को बात करूंगा, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर बात करूंगा इस बारे में कि आप लोगों को प्रिपरेशन प्लान चाहिए, वो भी पर्सनलाइज्ड वाला, क्योंकि जो मैं यहां से स्ट्रेटेजी बताता हूं वो हर किसी के लिए फिट नहीं होती। कुछ लोगों ने 10 सब्जेक्ट पढ़ लिए हैं, किसी ने 4 ही पढ़े हैं, कुछ सब्जेक्ट कौन से कंप्लीट हुए हैं, कौन से नहीं हुए हैं, क्या-क्या बच गया है, क्या-क्या करने वाले हैं, क्या प्रॉब्लम है, उन सबसे रिलेटेड मैं सुनने वाला हूं आप लोगों की प्रॉब्लम्स और उनका दूंगा आपको पर्सनलाइज्ड सॉल्यूशन, वो भी एक फ्री स्पेशल क्लास में। बहुत स्पेशल है। अगर आपको चाहिए कि आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी सही तरीके से फाइन ट्यून हो जाए, ये सेशन अटेंड कर लेना। इससे रिलेटेड एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो मैंने अपलोड किया था, लिंक भी वहां मिल जाएगी उस लेक्चर की। लेक्चर अपलोड होगा, लेक्चर लाइव होगा 29 सितंबर वेंसडे को 2:45 पीएम पे। ज्वाइन कर लेना बिना, बिना भूले, ताकि आप लोगों को मिले क्या, एक पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन। ये वाला लेक्चर अगर आपको अनलॉक करना है तो हो सकता है आपको एक अनलॉक कोड यूज करना पड़े, अनलॉक कोड यूज कर लेना वीदीप 10। अगर आप लोग को gate की प्रिपरेशन में एक ऐसी प्रिपरेशन की जरूरत है जहां पे आपको ऐसा लगता है कि सर हमें चाहिए बेस्ट प्रिपरेशन, जहां हमें सोचने की जरूरत ना पड़े, जहां हमें बेस्ट तरीके से एजुकेटर पढ़ाए, प्रैक्टिस करवाए, डीपीपी दे, क्विज ले, सब कुछ एक साथ मिल जाए, हम अपना टाइम वेस्ट ना करें किसी भी चीज को लेके, तो आप ज्वाइन कर सकते हो हमें अनअकैडमी प्लस पे, जहां आपको लाइव क्लासेस, डीपीपी डेली, फिर आपके साथ में daily practice problems, doubt solving, weekly quizzes और भी ऐसे फीचर्स मिलेंगे जिससे आपकी प्रिपरेशन रहेगी more structured, organised and systematic. ये प्लस का सब्सक्रिप्शन जो है वो आप वेरियस ड्यूरेशन के लिए ले सकते हैं, 3 months, 6 months, 12 months, 18 months, 24 months. किसी भी ड्यूरेशन को सिलेक्ट करो जो आपका टारगेट है उसके अकॉर्डिंग ये कोड यूज करो और सब्सक्रिप्शन पे आपको मिलेगा 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस। अगर आप लोग को ज्यादा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए, हर टाइम पे कोई चाहिए जो आपको हाथ पकड़ के आगे लेके जाए, बताए कि कब कैसे क्या करना है, कैसी स्ट्रेटेजी बनानी है, तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले लो। इसमें आपको प्लस के बेनिफिट के साथ मिलेगा personal coach, one on one guidance, preparation strategy, customise study plan, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक किया जाएगा, आपको पर्सनली टेस्ट एनालिसिस की जाएंगी, स्टडी बूस्टर सेशन मिलेंगे, आपको पर्सनल डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर मिलेंगे और अलग से नोट्स भी मिलेंगे। ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आप 6, 12, 18, 24 मंथ्स के पैकेज में किसी में भी ले सकते हैं। यूजिंग दिस कोड आप 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस पा सकते हैं। आप लोगों के लिए एक स्पेशल ऑफर है थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक, और ये ऑफर है कि अगर आपने 6 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लिया तो आपको 3 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा मिल जाएगा फ्री। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक ही है। कोड यूज कर लो, सब्सक्रिप्शन ले लो, gate 22 का प्रिपरेशन आपका कवर हो जाएगा आसानी से। और आपके पास अगर gate के बाद एग्जाम है लाइक ट्रिपल IT Hyderabad या फिर इंटरव्यूज है अलग-अलग आईआईटीज के, वो भी कवर हो जाएंगे। प्राइसेस अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के बढ़ने वाले हैं, तो अगर आप लोगों को ये प्राइसेस हाइक्ड प्राइस नहीं लेना है, नहीं देना है, कोड यूज करके जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लो ताकि कम पैसे में उतनी ही कीमत में आपको बेस्ट क्वालिटी lectures मिल जाएं। और नई बैचेस भी स्टार्ट होने वाली हैं और भी बहुत सारी आ, आती रहेंगी बैचेस, बट अभी अभी बैचेस भी स्टार्ट हुई हैं, नए कोर्सेज स्टार्ट हुए हैं और आप देख सकते हैं टॉप क्लास एजुकेटर्स हैं यार अनअकैडमी पे, तो आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी आपकी किसी लर्निंग की। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन को। स्टार्ट करने के पहले मैं, आज है मंडे, यूजुअली जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड होता है या कॉलेज वर्ल्ड होता है, जब वीकेंड को सैटरडे संडे छुट्टी होती है तो मंडे आपका पढ़ाई करने का मन कम करता है, है ना? ऐसा होता है। ऐसा नहीं करना, स्टूडेंट्स को ये बातें शोभा ही नहीं देती और अलाउड भी नहीं है। आप लोगों के लिए वीकेंड, सैटरडे संडे, छुट्टी, हॉलीडे, ऐसे वर्ड आने ही नहीं चाहिए दिमाग में। आपके दिमाग में एक चीज, एक लक्ष्य और एक ही बात दिमाग में आनी चाहिए और वो है कि सर बस हमें पढ़ाई करनी है, एक अच्छा gate का रिजल्ट चाहिए ताकि हम बेस्ट पॉसिबल लेवल पे पहुंच पाए। आप लोगों के अगर आप लोगों की इच्छा है कि नहीं हमें पढ़ाई करनी है, अब सीखना है, तो जल्दी से मैसेज करो भाई कि रेडी हो कि नहीं, ताकि हम आगे बढ़े। आप लोगों की एनर्जी से ही मैं चलता हूं। You are the fuel, actually your responses are the fuel for my teaching. आप लोग, मैक्सिमम लोग मुझे एक मैसेज करते हैं, सर आपका टीचिंग स्टाइल बड़ा अच्छा लगता है, आप बड़े अच्छे से समझाते हो। अरे ये सब बाहर तभी आता है जब आप लोग मुझे एनर्जी दोगे, फ्यूल दोगे। तो keep responding and let's start the session. मैंने लास्ट क्लास में बात कही थी मेन मेमोरी होती क्या है। मेन मेमोरी एक ऐसा मेमोरी है जिसमें हम करंट रनिंग प्रोग्राम्स और उसके डेटा को रखते हैं। RAM में हम ऑपरेटिंग सिस्टम भी रखते हैं। दो टाइप की मेन मेमोरी हम Computer Science में, कंप्यूटर सिस्टम में यूज करते हैं, RAM और ROM. अच्छा, एक और चीज मुझे वापस से बताओ कि क्या आप लोगों को एड्रेसिंग वाला टॉपिक पूरा समझ में आया था? यस और नो जल्दी से रिस्पॉन्ड करो ताकि हम आगे बढ़े। क्या आप लोगों को पूरा समझ में आ गया था एड्रेसिंग वाला पार्ट कि अगर मेन मेमोरी में इतनी नंबर ऑफ सेल्स हैं, इतनी लोकेशंस हैं, तो एड्रेस कितनी बिट का होगा, ये समझ में आया था? अगर इतना समझ में आया था तो एक छोटी सी चीज आज समझेंगे। थोड़ा सा ये जो टॉपिक या ये जो डिस्कशन है ना, ये थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक साइड का है, डिजाइन पार्ट का, पर थोड़ा ये इस चीज को ये लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं gate वाले, तो हम भी थोड़ी डिटेल में देख लेते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैंने लिया। इस एग्जाम्पल में मैंने लिया कि एक मेमोरी है। ओहो, कलर थोड़ा सा डार्क लेना पड़ेगा मेरे को। ओ सर जी ये तो दिख नहीं रहा। फोर क्रॉस एट बिट की मेमोरी है। अच्छा ये बताओ कि फोर क्रॉस एट बिट की मेमोरी में नंबर ऑफ सेल्स कितनी होंगी और हर एक सेल का कैपेसिटी कितना होगा?
नंबर ऑफ सेल्स हो गई 4, है ना। ये देखो 1 2 3 4 सेल्स हैं और 8 बिट की हो गई मेमोरी का हर एक सेल का कैपेसिटी, 32 बिट टोटल मेमोरी कैपेसिटी। अच्छा ये बताओ, इस मेमोरी की अगर एड्रेसिंग करनी है तो सीपीयू से जो एड्रेस आएगा वो कितनी बिट का आएगा? एड्रेस जनरेट होगा इस मेमोरी को एक्सेस करने के लिए? हाँ होगा। कितनी बिट का होगा? 2 बिट्स का। कैसे? ये number of cells log of number of cells कर लेंगे, आ गया। तो एक एड्रेस बस आएगी सीपीयू से, ये आई, और ये एड्रेस बस कितनी बिट की होगी? 2 बिट की, ऐसा लिखते हैं 2 बिट एड्रेस बस। 2 बिट एड्रेस बस मतलब इस एड्रेस बस में 2 लाइन आएगी सीपीयू से, 2 बिट का एड्रेस जनरेट किया, ये मेमोरी एक्सेस हो जाएगी। हाँ, पर इस 2 बिट के एड्रेस की वैल्यू क्या हो सकती है? इस 2 बिट के एड्रेस की वैल्यू हो सकती है 0 0, मतलब ये वाली सेल एक्सेस होगी, 0 1 मतलब ये वाली सेल एक्सेस होगी, 1 0 मतलब ये सेल एक्सेस होगी, 1 1 मतलब ये सेल एक्सेस होगी। मतलब क्या है एक्सेस का? एक्सेस का मतलब है कि जो भी एड्रेस सीपीयू ने जनरेट किया है ये 4 में से, उस एड्रेस पे रीड या राइट हो जाएगा। कितने डेटा का? 8 बिट डेटा का मान लेते हैं। बट जब ये एड्रेस इस मेमोरी तक पहुंचेगा तो इस मेमोरी के चिप पे एक छोटा सा, एक छोटू सा क्या होगा, इतू सा एक छोटा सा हार्डवेयर लगा होगा जिसको बोलते हैं हम डिकोडर। सुना है नाम कभी? नाम तो सुना होगा, है ना, डिकोडर। क्यों? ताकि ये जो मेमोरी चिप है, ये चिप के अंदर की बात कर रहा हूँ, विद इन द चिप जो एड्रेस आया है उस पर्टिकुलर एड्रेस पे पहुँच पाए, उसके लिए एक छोटा सा डिकोडर लगा होता है। तो आप यूँ समझ लो कि ये जो चिप का हार्डवेयर है, थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं इसको, इस चिप के हार्डवेयर के अंदर ही एक डिकोडर लगा होता है जो इस बस के थ्रू आता है, टू क्रॉस फोर डिकोडर। अब आप बोलोगे सर डिकोडर की क्या जरूरत है, जो 2 बिट आई है उन 2 बिट से हमें 4 में से कोई एक सेल को एक्सेस करना है। कितनी सेल को? एक सेल को। तो कौन सी सेल, ये डिपेंड करेगा कि इस एड्रेस की वैल्यू क्या है। इस एड्रेस की वैल्यू अगर 0 0 है तो ये वाला सेल एक्सेस हो जाएगा, अगर 0 1 है तो ये वाला सेल एक्सेस हो जाएगा, 1 0 है तो ये वाला, और 1 1 है तो ये वाला। आई बात समझ में क्या? आई बात समझ में? मैं इसको थोड़ा सा और क्लियर बना देता हूँ, पूरा क्लियर करके थोड़ा और क्लियर बना देता हूँ। ये 2 बिट का एड्रेस बस सीपीयू से आएगा, 2 बिट एड्रेस बस। ये एड्रेस बस की वैल्यू जाएगी एक डिकोडर के पास, टू क्रॉस फोर का डिकोडर लगना चाहिए। अब ये डिकोडर क्या होता है, कैसे काम करता है, मैंने इसीलिए तुमको प्री रिक्विजिट नाम के दो लेक्चर्स पढ़ाए थे। क्यों पढ़ाए थे? ताकि ये दिन तुमको देखना ना पड़े कि सर ये डिकोडर नहीं पता क्या होता है, सर आपने दो बिट दिया तो क्या ऐसा हो सकता है कि डिकोडर का एक से ज्यादा आउटपुट इनेबल्ड हो जाए। अगर ऐसी बातें आप करो, उसके पहले ही मैंने समझा दिया ताकि आप लोगों को दिक्कत नहीं आए। फिर भी अगर दिक्कत आ रही है इसका मतलब तुमको अपनी मेमोरी का इलाज करना है, ये मेमोरी पढ़ने के लिए। इलाज का मतलब रिवीजन करना है रे। हाँ हाँ हाँ, किसी डॉक्टर वॉक्टर के पास नहीं जाना, तुम डॉक्टर को पागल कर दोगे, इंजीनियर्स हो तुम, है ना। तो वापस आओ, रिवीजन कर लो, तुम एकदम परफेक्ट हो, खाली याद नहीं है, भूल जाते हो। टू क्रॉस फोर का डिकोडर लिया, टू क्रॉस फोर के डिकोडर से आपको जो आउटपुट जनरेट होगा वो आउटपुट होगा, चार अलग अलग आउटपुट मिलेंगे। जी हाँ, एक आउटपुट क्या करेगा, इस सेल को एक्सेस करेगा, दूसरा आउटपुट दूसरे सेल को, तीसरा आउटपुट तीसरे सेल को, और लास्ट वाला आउटपुट लास्ट वाले सेल को। अब ये चार सेल में से कौन सा सेल इनेबल्ड रहेगा, इसका डिसीजन किस पे डिपेंडेंट है? इसका डिसीजन है इस दो बिट के एड्रेस पे। दो बिट का एड्रेस जीरो जीरो, ये वाला ए जीरो इनेबल्ड, ये वाली सेल एक्सेस हो जाएगी। अगर दो बिट का एड्रेस जीरो वन, ये वाली सेल एक्सेस हो जाएगी। वन जीरो, ये सेल एक्सेस हो जाएगी। वन वन, ये सेल एक्सेस हो जाएगी। समझ में आया कैसे सेल एक्सेस होगी, कैसे सेल एक्सेस होगी, समझ में आया कि नहीं? चलो मैं अब सेल का एक्सेस ये रख देता हूं, फोर क्रॉस एट बिट का ये मेमोरी ले लिया था हमने, है ना। तो एड्रेस साइज जो है यहां से दो बिट का निकला था। अब एक छोटी सी क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा कि if we have memory, of course we have memory, अरे इधर semiconductor based memory in computer system 128 के क्रॉस 16 बिट की, बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ कि इसके लिए हर एक सेल को एक्सेस करने के लिए कितनी साइज का डिकोडर लगेगा। बता दिया आप लोगों ने तो मैं धन्य हो जाऊंगा कि चलो मैंने आपको पढ़ाया और तुमको समझ में आ गया। नहीं बताया तो कोई बात नहीं, फिर भी धन्य हो जाऊंगा कि तुमने कम से कम कोशिश तो करी। टू पावर कितना हो जाएगा ये number of cells, 17, two power seven is 128, two power ten is K, two power seventeen. Two power seventeen अगर आपके पास में नंबर ऑफ सेल्स हैं तो to access each cell individually Memory needs an address decoder of size, क्या साइज का डिकोडर लगेगा? 17 बिट का तो हमारे पास क्या आ जाएगा address cross 2 power 17 number of addresses लगेंगे। 17 एड्रेसेस 2 पावर 17 टोटल 17 एड्रेस बिट आएगी, उनमें से हर एक 17 बिट का एड्रेस जो है वो टोटल 2 पावर 17 अलग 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 एड्रेस को एक्सेस करवा सकता है। तो ये रहा डिकोडर का साइज। बताओ कोई डाउट है? गुड अमृत, नाइस। अब आप बोलोगे कि सर ये तो बहुत इजी था, एक मार्क का क्वेश्चन आया था। हाँ, एक मार्क का क्वेश्चन आया था, किसमें? gate 20 में डायरेक्ट क्वेश्चन आया था इसी टाइप का, एक मार्क का। और कितना टाइम लगेगा देखते से ही 5 सेकंड में आंसर दोगे तुम, एक बार देखना जरूर, तुमको आसानी से समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं चिप्स के बारे में। जब कभी ram या rom की कोई चिप बनती है तो उस चिप में कुछ पिन्स लगाए जाते हैं ताकि वो एक्सटर्नल मीडियम से कनेक्ट हो पाए। पिन का मतलब जैसे कि आप अगर एक लैपटॉप बनाते हो तो लैपटॉप में चार्जर के लिए कहीं ना कहीं प्लग देते हो कि हाँ चार्जर का जो पिन है वो प्लग में जाके और सॉकेट में जाके फिट हो जाए। होता है ना ऐसा पावर के लिए होता है ऐसा। कुछ यूएसबी के लिए भी स्पेसेस होती हैं, पोर्ट्स होते हैं, होते हैं ताकि वो लैपटॉप जो है वो एक्सटर्नल मीडियम से कनेक्ट हो पाए, होता है ऐसा। तो ये जो जब ram चिप आप बनाओगे तो ram चिप को अगर सिस्टम में कनेक्ट करना है, मतलब बसेस से कनेक्ट करना है, हाँ कुछ एड्रेस बस कनेक्ट होगी, हाँ डेटा बस कनेक्ट होगी, यस, कंट्रोल बस कनेक्ट होगी, उसके कुछ सिग्नल्स कनेक्ट होंगे, यस। तो कनेक्ट करने के लिए पिन्स लगाने पड़ते हैं। अब ये पिन क्या होते हैं, कैसे दिखते हैं, इतना इमेजिन मत करो, बस समझो कि पिन है, पिन में हमारा वायर चले जाएगा ताकि वो पिन हमारा वायर से कनेक्ट होके और इस चिप को बाकी के एक्सटर्नल दूसरी जितनी भी डिवाइसेस हैं लाइक सीपीयू एटसेट्रा उनसे कनेक्ट कर पाए। तो जब हम Chip Select या चिप जो डिजाइन करते हैं तो पता करना पड़ता है कि ये चिप को डिजाइन करने के लिए या इस चिप को सपोर्ट करने के लिए कितनी बिट का एड्रेस लाइंस और कितनी बिट का डेटा लाइंस एटसेट्रा एटसेट्रा चाहिए। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं यहां और आपको समझाता हूं कि अज्यूम करते हैं हमारे पास है एक 256 क्रॉस 8 बिट का ram चिप।
अब इस ram को कनेक्ट अगर करना है एक्सटर्नल मीडियम से तो आप जल्दी से बताओ कि एड्रेस का साइज कितना होना चाहिए। 256 क्रॉस 8 बिट की ram चिप है हमारे पास, हार्डवेयर बना दिया, इसको अगर कनेक्ट करना है सीपीयू से तो सीपीयू कितनी बिट का एड्रेस इसको भेजेगा? 8 बिट। कैसे आया? 256 से आया। एक काम करता हूं, एक काम करता हूं, एक काम करता हूं, इसको है ना थोड़ा अलग लिख लेता हूं, नहीं तो तुम बोलोगे ये 8 बिट, पीछे वाला भी 8 बिट, आगे वाला भी 8 बिट। इसको एक काम करते हैं 512 क्रॉस 8 लिख लेते हैं। अब बताओ एड्रेस का साइज कितनी बिट का आएगा? अब एड्रेस का साइज आएगा 9 बिट का, 512 इज टू पावर नाइन, 9 बिट का एड्रेस आएगा। तो अगर मैंने यहां लिखा कि हमारे पास एक एड्रेस बस होगी जिसमें एड्रेस लाइंस लिख दिया मैंने, तो आप बता दो कितनी लाइंस आएंगी इसमें। 9 बिट्स का एड्रेस लाइन होगा, 9 बिट्स मतलब 9 लाइंस होंगी उसमें, हर एक लाइन अलग-अलग एक एक बिट का, टोटल 9 बिट का एड्रेस इस एड्रेस बस में आ जाएगा। ठीक है, अब ये तो हो गया कनेक्ट। जी हाँ, डेटा बस कनेक्ट करो। डेटा बस मैंने इधर लिख दी, बनाने के लिए मेरे साथ मेरे सही हो जाएगा। कितनी डेटा लाइंस की जरूरत पड़ेगी? 8 बिट्स। कैसे अज्यूम करते हैं कि ये 8 बिट का जो डेटा यहां लिखा है उसके अकॉर्डिंग हम एक बार में इस बस से 8 बिट का डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। ये बहुत पुरानी डिजाइन है, अज्यूम करने में क्या जाता है, कुछ और भी दे नहीं रखा है तो डेटा लाइन 8 बिट मान लेते हैं। ठीक है, मान ली। अब ram को एक्सेस करने के लिए सीपीयू को 2 बिट और जनरेट करनी पड़ती है, 2 सिग्नल जनरेट करने पड़ते हैं। ये सबको पता है, सबको पता है कौन कौन से सिग्नल, एक रीड और एक राइट। रीड और राइट होते हैं, हाँ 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 बिल्कुल सर होते हैं। तो एक सिग्नल तो हमारा हो गया रीड, ये किसका पार्ट होगा, कंट्रोल सिग्नल का, और एक हो गया हमारे पास राइट। ठीक है, बन गया सर, बस इतना ही नहीं, इन सब लाइंस के अलावा एक और लाइन होती है और उस लाइन का नाम होता है Chip Select. ये किस लिए यूज में आती है सर? चिप को सिलेक्ट करने में। क्यों जरूरी है सर? कम से कम 2 टाइप की मेन मेमोरी आप यूज करते हो कंप्यूटर सिस्टम में, एक ram और एक rom. ram का हार्डवेयर चिप अलग होता है, चिप मतलब हार्डवेयर, एक छोटू सा हार्डवेयर, इतना बड़ा मान लो, इतना बड़ा मान लो, हार्डवेयर होता है ram का अलग, हाँ, rom का अलग, यस, दोनों को अगर फिट कर दिया, हाँ जी, एड्रेस बस से कनेक्ट कर दिया, हाँ जी, सीपीयू ने एड्रेस जनरेट किया, जी हाँ, अब वो एड्रेस ram का कि rom का, सीपीयू बोलेगा लगा लो हिसाब से तुम्हारे, जिसको जो एक्सेस करना है, तुम RAM से तो RAM से, ROM से तो ROM से, ऐसा थोड़ी होता है, हिसाब से नहीं लगता है यहाँ पे। हाँ, सीपीयू को बताना पड़ेगा कि मैं ROM को सिलेक्ट कर रहा हूँ कि RAM को सिलेक्ट कर रहा हूँ। इसके लिए सीपीयू एक अलग से सिग्नल रखता है और जिसका नाम होता है Chip Select. क्या होता है नाम? Chip Select. वो Chip Select जिसको इनेबल्ड मिला, इनेबल्ड मतलब एक्टिव सिग्नल, जीरो वन के हिसाब से समझ सकते हो कि एक्टिव क्या होता है, है ना। तो जिस भी चिप को RAM और ROM में से जिसको इनेबल्ड मिला वो Chip Select होगी उस गिवन एड्रेस के थ्रू। तो ये वाला जो डिकोडर का एग्जाम्पल मैंने बताया ना, ये डिकोडर काम ही तब करेगा जब वो सिग्नल जो है, कौन सा Chip Select इनेबल्ड होगा किसी पर्टिकुलर चिप के लिए। ये वाला डिकोडर तो बाद में काम आएगा, पहले Chip Select देखना पड़ेगा कि ये Chip Select हुई कि नहीं। Chip Select हुई है तो वो डिकोडर के अकॉर्डिंग एड्रेस पे जाके रीड राइट होगा, नहीं तो कुछ नहीं होगा। आई बात समझ में? ठीक है। तो एक सिग्नल यहाँ पे आएगा जिस सिग्नल का नाम है Chip Select. ये क्या करता है? ये इस पर्टिकुलर चिप को सिलेक्ट कराता है। सीपीयू जिस भी चिप पे रीड राइट परफॉर्म करना चाहता है उसको इनेबल कर देगा, उसके Chip Select को इनेबल कर देगा, वही चिप फिर परफॉर्म करेगी ऑपरेशन। सोनू का बड़ा अच्छा स्टेटमेंट आया, sir Chip Select acts like on off button. हाँ जी बिल्कुल। अब अच्छा ये बताओ कि अगर ये इतनी सारी लाइन इस पर्टिकुलर RAM चिप में सिलेक्टेड हो गई है तो, या इस RAM चिप में लगेंगी, तो आप ये बताओ कि कितनी नंबर ऑफ पिन्स लगेंगी इस टाइप की RAM को डिजाइन करने के लिए। नंबर ऑफ पिन्स कितनी लगेंगी? नंबर ऑफ पिन्स लगेंगी। सबसे पहले तो हमारे पास है एड्रेस। अच्छा, एड्रेस की एक लाइन के लिए एक पिन लगेगा, दूसरी लाइन के लिए दूसरा, तीसरी लाइन के लिए तीसरा, ऐसी कितनी लाइन है? नाइन बिट्स हैं, नाइन लाइंस आएँगी एड्रेस बस में, पूरा पूरा का पूरा बस है नाइन लाइंस की नाइन अलग-अलग वायर, अलग-अलग वायर के लिए अलग-अलग पिन। तो सिर्फ और सिर्फ एड्रेस बस के लिए कितनी पिन लगेंगी? एड्रेस बस के लिए लगेंगी नाइन पिन्स। फिर डेटा बस को देखो, डेटा बस में कितनी लाइन है बेटा? एट। फिर एक सिग्नल रीड वाला एक पिन, एक सिग्नल सिंगल राइट वाला एक पिन, फिर Chip Select वो भी एक पिन। टोटल कितना हो गया काउंट करो जरा, nine plus eight seventeen plus three twenty pins. तो अगर इस टाइप का डायग्राम दे या ये इंफॉर्मेशन गिवन हो क्वेश्चन में तो बता देना कि ट्वेंटी पिन लगेंगी।
क्या हो गया, ये ram वाला ऑपरेशन हो गया, ठीक है। पर ये Chip Select अगर इनेबल्ड है तो ही इस ram में कोई ऑपरेशन परफॉर्म होगा, नहीं तो नहीं होगा। बताता हूं एक छोटा सा, तुमको जिस तरीके से डिजिटल समझ में आता है उस तरीके से समझाता हूं। यह है Chip Select read write operation. अगर Chip Select सिग्नल इनेबल्ड नहीं है, जीरो है, तो रीड या राइट कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये क्रॉस का मतलब क्या है? क्रॉस का मतलब है don't care. It can be zero, yes, it can be one, yes. Read write दोनों में से दोनों कुछ भी हो, we will not care about that. इस चिप में कोई ऑपरेशन नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि चिप सिलेक्टेड नहीं है। लैपटॉप ही ऑन नहीं होता है तो ना तो तुम मूवी देख सकते हो, ना ही वेब ब्राउजिंग कर सकते हो, ना ही कुछ और कर सकते हो, क्योंकि आपने उस लैपटॉप को सिलेक्ट ही नहीं किया। अब बात आती है Chip Select अगर इनेबल हो गया, Chip Select इनेबल हो गया, हाँ, और रीड राइट सिग्नल सीपीयू ने भेजे जीरो जीरो, तो ये तो मिला इनेबल्ड वन, रीड और राइट दोनों जीरो जीरो मिले। मतलब बात तो ऐसी हो गई कि मैं बात कर रहा हूं, आदित्य को बोलता हूं आदित्य, आदित्य आनंद, वो बोलता हां सर, अलर्ट हो गया। अब मैं कुछ नहीं बोला, मैं कुछ नहीं बोल रहा। अब क्या, अब वो वेट कर रहा है कि सर कुछ बोले तो मैं कुछ करूं। मैंने सिलेक्ट तो कर दिया स्टूडेंट को, पर उसको कुछ बताया नहीं कि करना क्या है। तो उस वेट कर रहा है, वेट कर रहा है, वेट कर रहा है, कुछ भी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि मैंने बताया नहीं कुछ काम करना है, तो कुछ नहीं कर पाएगा। सिमिलरली सीपीयू ने चिप तो सिलेक्ट कर दी, पर चिप को बताया नहीं कि रीड राइट क्या करना है। अगर नहीं बताया तो कोई ऑपरेशन होगा नहीं, नो ऑपरेशन। समझ में आई बात? चलो, Chip Select अगर वन है और अगर रीड वन है, रीड वन है तो क्या होगा? एक काम करते हैं, पहले रीड को जीरो ले लेते हैं। रीड जीरो है, राइट वन है, तो फॉर श्योर मेमोरी में राइट ऑपरेशन परफॉर्म होगा, है ना। अगर Chip Select इनेबल्ड है, रीड इनेबल हो गया गलती की वजह से या किसी फॉल्ट की वजह से, राइट जीरो है या वन है। देखो जीरो है तो that is the regular procedure कि रीड वन आ गया, राइट जीरो है, मतलब सीपीयू चाहता है रीड करें किसमें, मेमोरी में। अगर राइट भी इनेबल हो गया किसी फॉल्ट की वजह से तो भी मेमोरी में रीड ही ऑपरेशन होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि रीड ऑपरेशन से मेमोरी में कोई चेंजेस नहीं होंगे।
है ना, ताकि उन्हें हम रिवर्ट ना कर पाए। राइट कर दिया गलती से तो प्रॉब्लम हो जाएगी। आपको सबको पता है कि राइट में प्रॉब्लम है, है ना, राइट में प्रॉब्लम होती है, क्या कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं कि आपने गलती से राइट कर दिया, अब जो पुराना डेटा था वो ओवरराइट हो गया, अब नया डेटा उसके ऊपर चले गया और पुराना डेटा हम रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, तो इनकंसिस्टेंसी आ जाएगी सिस्टम में। इसलिए अगर रीड इनेबल्ड है तो राइट कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रीड ही ऑपरेशन परफॉर्म होता है, है ना, याद रखिएगा इस चीज को। अब बात करते हैं ROM चिप के बारे में। ROM चिप देखो, इन जनरल जो ROM चिप हम समझते हैं थ्योरेटिकली वो सिर्फ रीड ओनली होती है, तो उसी के बारे में हम यहां पे बात करेंगे। अभी जो at present on the modern day computers जो आती है ना ROM, वो रीराइटेबल काइंड ऑफ ROM आती है कि उसमें हम राइट कर सकते हैं। ऑफ कोर्स यूजर एक पर्टिकुलर लिमिट तक कुछ ही चीजें राइट कर सकता है, पूरा ROM का कंटेंट नहीं हटा सकता, नहीं अपडेट कर सकता है, उसको एज मेन मेमोरी या जनरल मेन मेमोरी यूज नहीं किया जा सकता, उसमें स्पेसिफिक प्रोग्राम ही होते हैं। बट स्टिल ROM में भी राइटिंग ऑपरेशन परफॉर्म हो सकता है अगर वो ROM रीराइटेबल टाइप की हो। आप लोगों ने कभी बाय चांस नाम सुना है सीडी? क्या होती है सीडी? कॉम्पैक्ट डिस्क सुना है नाम? कॉम्पैक्ट डिस्क नाम सुना है? कॉम्पैक्ट डिस्क होता क्या है? छोटी सी एक डिवाइस होती थी ना, अभी तो पेन ड्राइव आ गई, पेन ड्राइव आसान है। सीडी जो हुआ करती थी, तो सीडी में पहले नॉर्मल सीडीज आती थी वन टाइम राइटेबल, कि एक बार राइट करो उसके बाद खत्म। फिर कुछ आती है रीराइटेबल सीडीज भी आती थी, तो रीराइटेबल सीडीज का मतलब एक बार राइट किया उसके ऊपर ओवर राइट भी कर सकते हो, होता था एग्जैक्टली यहां भी होगा। तो ROM भी, ROM चिप्स भी हैं वो उस टाइप की रीराइटेबल होती हैं, बट हम उसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे सर? करना ही चाहिए हमें, हमें इतना ज्यादा नहीं सीखना जितना हमारे सिलेबस में है उतना ही सीखना है। तो ROM के बारे में मैं एक बात कर लेता हूं। सपोज हमारे पास सेम 512 क्रॉस 8 बिट का ROM है। अब ये तो एड्रेस, कितनी बिट का एड्रेस तुम खुद बता दो, और डेटा 8 बिट का डेटा लाइन, 9 बिट्स का एड्रेस होगा। Chip Select भी आएगा पक्का, क्योंकि RAM और ROM में से किसको सिलेक्ट करना है ये पता करना पड़ेगा। अब बात आती है रीड राइट, कोई सिग्नल की जरूरत ही नहीं है। क्यों? दो अलग-अलग ऑपरेशन तो है ही नहीं यहां, एक ही तो है। कौन सा? रीड। जैसे ही Chip Select हुई ROM को रीड ही करना है, अरे यूं समझ लो एक रेसिंग ट्रैक पे पांच रनर खड़े हुए हैं, जैसे ही उनको बंदूक की आवाज सुनाई देगी दौड़ जाएंगे। ऐसा तो है नहीं कि उल्टे दौड़ के और अपने घर पहुंच जाएंगे, नहीं, या फिर वहां खड़े खड़े जंपिंग करेंगे, नहीं, या फिर डांस करने लगेंगे, नहीं। क्यों? अरे उनका डेजिग्नेटेड टास्क है, उनको वही करना है। जैसे ही सिलेक्शन किया, यस थाए, दौड़ने शुरू कर देंगे। डेजिग्नेटेड टास्क है ना, हाँ जी, इस रोम का भी डेजिग्नेटेड टास्क है, वो है रीड, बस और कुछ नहीं करना है। हाँ, तो जैसे ही Chip Select हुआ रीड हो जाएगा, तो रीड राइट सिग्नल की जरूरत नहीं जरूरत है। चलो अब अगर रोम है तो हम मान सकते हैं कि वन साइड इस टाइप का ही डेटा बस होगा। हम वन डायरेक्शनल डेटा बस ले सकते हैं कि डेटा यहां से रीड हुआ चिप से और सीपीयू तक भेज दो। क्यों? इधर तो उल्टा आना ही नहीं है डेटा, क्यों नहीं आना है? अरे रीड ओनली मेमोरी है। चलो नंबर ऑफ चिप्स बताओ, आ, नंबर ऑफ पिन्स बताओ इसके लिए, कितनी नंबर ऑफ पिन्स की जरूरत लगेगी? पहले तो एड्रेस के लिए पिन लगेगी, 9 पिन्स। डेटा के लिए लगेंगी, कितनी लाइन है? 8 लाइन है, 8 पिन्स। और एक Chip Select के लिए सीएस, मैंने Chip Select लिख लिया यहाँ पे 1, टोटल 18 पिन्स में काम हो जाएगा। जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक्सप्लेन किया वो टेबल से मान लेते हैं। अगर Chip Select 0 है तो नो ऑपरेशन, Chip Select 1 है तो रीड ऑपरेशन, बस इतना ही तो है इसमें और कुछ भी नहीं। ठीक है। हाफ डुप्लेक्स, देखो यहां डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और ये सब की बातें नहीं करते। ये डुप्लेक्स हाफ डुप्लेक्स आप बात करते हो दो कंप्यूटर के बीच में, दो कंप्यूटर के बीच में जब कम्युनिकेशन होता है तब बात करते हो इन चीजों के बारे में, यहां नहीं करते। यहां बसेस हैं, बसेस की कनेक्शन है, दैट्स इट। ठीक है, चल अब एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों के लिए, पढ़ो और मेरे को आंसर बताओ, मैं वेट करेगा तुम्हारे आंसर का, जल्दी बताओ।
बताओ। A ROM chip of 2048 cross 16 bits has 4 select inputs and operates from a 5 volt power supply. How many pins are needed for this IC package? IC package का मतलब है कि ये जो चिप बनेगी, हाँ अभी इनमें मैंने पावर सप्लाई नहीं दिया है। क्यों नहीं दिया? अरे नॉर्मल सी चीज समझा रहा था एक्सप्लेनेशन के टाइम पे नहीं दिया। अब क्वेश्चन में इन लोगों ने पावर सप्लाई दे रखा है तो उसके लिए भी पिन लगेगी, पावर सप्लाई के लिए भी पिन लगेगी। चलो पावर सप्लाई तो बाद की बात है, पहले एड्रेस और डेटा तो अंडरस्टैंड कर लें। इस मेमोरी चिप के लिए 2048 मतलब 2 पावर 11, सही लिखा मैंने? सही लिखा कि नहीं लिखा? क्रॉस 16 बिट्स, जे रहा मेमोरी का साइज, जे यहां से, यहां से ना बेटा 11 बिट का एड्रेस आ जाएगा बेटा, आएगा कि नहीं आएगा? पक्का? 2048 इज 2 पावर 11, तो 11 बिट का एड्रेस आ गया। बताओ नंबर ऑफ पिन्स कैसे निकालेंगे? Number of pins is equal to, ऐसे ही बोला करते थे हम, इज इक्वल टू, हमको पता ही नहीं था कि इज इक्वल टू बोलना पड़ता है, इंग्लिश ही नहीं पता थी, हिंदी मीडियम में पढ़े थे, बट फिर भी इंग्लिश बोल सकते हैं कि नहीं आज बल-, बोलते हैं ना ठीक ठाक इंग्लिश, क्यों बोलते हैं? सीखना पड़ता है रे बाबा, ये भी तुमको नहीं पता था, सीख ही रहे हो ना, तो इंग्लिश भी सीख जाओ। अरे तुम आईआईटी में जाओगे तो सीखना जरूरी है, वहां पे प्रोफेसर इंग्लिश में पढ़ाएंगे, फिर कैसे काम चलेगा। नंबर ऑफ पिन्स, एड्रेस, कितनी बिट का एड्रेस? 11 बिट का, तो 11 पिन्स तो एड्रेस के लिए, डेटा के लिए कितनी पिन्स? अगर एक एड्रेस पे डेटा 16 बिट का है तो 16 पिन डेटा के लिए। फिर Chip Select क्वेश्चन में डायरेक्ट डायरेक्ट क्लियरली मेंशन है 4 Chip Select inputs, 4 select inputs मतलब 4 Chip Select की लाइन अलग से। अब आप बोलोगे सर 4 लाइन क्यों, एक से काम हो सकता है तो? अरे ये क्वेश्चन में दे रखा है इसलिए लिया ना बाबा, मैं तो एक ही पिन लेता, इसने 4 दे रखा है तो 4 ले लिया। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए 4 दे रखा है तो 4 ले लो, क्या फर्क पड़ेगा। अब बात करते हैं आगे की। Operates from a 5 volt power supply, of course power के लिए भी 4 लाइन लगेंगी, नहीं कि एक लाइन से काम हो जाएगा, एक लाइन से काम हो जाएगा पावर, 5 वोल्ट की पावर सप्लाई एक पिन से। बट कभी भी सिंगल पिन का प्लग देखा है पावर सप्लाई के लिए? लैपटॉप चार्जर से लेके तो कोई भी किसी भी बल्ब का कनेक्शन भी करना है तो 2 पिन कम से कम चाहिए। क्यों चाहिए? एक पावर की और एक ग्राउंड की।
अर्थिंग बोलते हो ना, तो उसके लिए एक पिन और लगती है। हाँ, कभी अगर Chip Select तुम लोग को तो नहीं पता है, बट इलेक्ट्रॉनिक्स वाला बंदा ये काउंट कर लेगा पक्का। अगर पावर है तो ग्राउंड भी लगेगा। ये हो जाएँगे 27 और 6, 27 और 6 कितनी हो जाएँगे, 33 पिन्स लगेंगी। तो आंसर जो इस प्रश्न का आएगा वो आएगा 33 पिन्स। अब आप बोलोगे सर ये तो धोखा है, बस gate में ऐसे ही धोखे छोटे-छोटे हो जाते हैं और उसकी वजह से रैंक नहीं आती है। तो ये जो धोखा है उस धोखे से बचने के लिए, ओहो इसको पूरा रहने देता हूँ ऐसे टेस्ट। आपको क्या करना है, नॉलेज बढ़ानी पड़ेगी, है ना। चलो अब आगे बात करते हैं एक ऐसे gate क्वेश्चन के बारे में जो कि अभी इस पर्टिकुलर Chip Select टॉपिक का बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन जो है वो इतना अच्छा लगा मुझे कि मैं चाहता था कि इसको डिस्कस कर ही ली जाए लाइव, लाइव क्लास में। ठीक है, the Chip Select logic for a certain D RAM chip is memory system design is shown below. ये है Chip Select का लॉजिक। कुछ तो डायग्राम दे रखा है। अब ये जो बड़ा सा डी बनाया हुआ है, आपको इतना समझ में आना चाहिए from your digital logic design कि ये डी नहीं है, ये एंड gate है। क्या है ये? एंड gate. अब सुनो आगे, Assume that memory system has 16 address lines decoded by A15 to A0 और denoted by A15 to A0। तो जो एड्रेस है आपका किसी पर्टिकुलर चिप के लिए, वो एड्रेस है आपका 16 बिट का, और वो 16 बिट्स या 16 लाइंस आपने डिनोट करवा दी इस तरीके से A15 to A0। What is the range of address in hexadecimal of the memory system that can be enabled by the chip select signal? अब देखो यहां पे Chip Select सिग्नल अलग से दे रखे थे, एड्रेस लाइन 11 अलग से दे रखी थी, ये रही, और Chip Select अलग। इन्होंने इस बार क्या किया, एड्रेस के ही कुछ लाइंस को Chip Select के लिए यूज कर लिया और बची हुई लाइंस को एज एड्रेस यूज कर लिया। अब कौन सी लाइन को इन्होंने Chip Select के लिए यूज किया, इसके लिए ये वाला चित्र एज इट इज दे दिया, ये फोटो एज इट इज छाप दिया। अब इस फोटो के हिसाब से अपने क्या करना है, क्या है, अपने को ये ढूंढना है कि इस फोटो के हिसाब से ये Chip Select इनेबल कब हो सकता है।
Photo is perfect word for the diagram. Diagram थोड़ा ज्यादा इंजीनियर, फोटो ज्यादा देसी शब्द है ना। अब देखो A15 line as it is the, A14 line as it is the, A13 के पहले बबल लगा दिया। अब आपको अगर पता है तो इस बबल का मतलब है A13 की जो भी वैल्यू है उसको हम क्या करके भेजेंगे, नॉट करके या कॉम्प्लीमेंट करके इस एंड गेट पे भेजेंगे। A12 में नॉट करेंगे, A11 में नॉट करेंगे, है ना, ठीक है। A11 as it is भेज देंगे, नॉट नहीं करेंगे। तो कौन सी नॉट करेंगे या कौन सा कॉम्प्लीमेंट करेंगे, 12 और 13 लाइन को कॉम्प्लीमेंट करेंगे, बाकी की आप क्या करोगे, सारी की सारी एज इट इज भेज रहे हो। अब देखो इन्होंने क्या किया, कहा है कि Chip Select को हमें करना है इनेबल्ड। अब अगर Chip Select इनेबल्ड रहना है मतलब 1। अच्छा, एक छोटे से प्रश्न का उत्तर दो कि कोई भी आउटपुट एंड गेट का कब 1 आ सकता है? एंड गेट का कोई आउटपुट 1 कब आ सकता है? जब उसके सारे इनपुट 1 हो, उसके सारे इनपुट 1 हो। इसका मतलब है कि A15 अगर डायरेक्ट जा रहा है तो एज इट इज 1 जाना चाहिए, A14 डायरेक्ट जा रहा है एज इट इज 1 जाना चाहिए। A13 को 1 बनाने के लिए किसका कॉम्प्लीमेंट 1 रहेगा? 0। मतलब A13 शुरुआत में 0 होगा, उसको कॉम्प्लीमेंट करके भेजेंगे तो एंड गेट तक 1 पहुंच जाएगा। फिर A12 की वैल्यू भी 0 होनी चाहिए क्योंकि कॉम्प्लीमेंट करके एंड गेट तक जाएगा, और A, A11 जो है वो डायरेक्टली जा रहा है, पांचों वैल्यू 1 आएंगी तब जाके ये Chip Select इनेबल होगा। तो इसका मतलब है कि जो आपके A11 से A15 की वैल्यूज हैं वो ऐसी होनी चाहिए तो ही Chip Select इनेबल्ड रहेगा। हाँ जी, मतलब यही फिक्स्ड वैल्यू आपको इस एंड गेट के थ्रू Chip Select इनेबल करवाएंगी। यस, और कोई कॉम्बिनेशन नहीं करवाएगा, कभी नहीं करा सकता। तो इसका सिंपल सा मतलब मैं ये समझूंगा कि एड्रेस की रेंज में जनरली तो एड्रेस की रेंज क्या होगी, 16.0 से 16.1। हाँ, बट यहां पे ना थोड़ा सा कंस्ट्रेंट लगा दिया इन्होंने, थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन लगा दिया। और वो रिस्ट्रिक्शन क्या है बबुआ? रिस्ट्रिक्शन ये है कि sir A15 as it is जाना चाहिए 1, A14 एज इट इज जाना चाहिए 1, A13 और A12 0 0 और A11 जाना चाहिए 1। ऐसा क्यों? देखो 15 14 1 1, 12 13 0 और 11 आ जाएगा 1। ये fixed as it is address में जाना ही जाना चाहिए। और फिर बची हुई A0 से A10 आपकी मर्जी, ले लो जो लेना है। तो रेंज बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये सारी बिट्स को 0 से लेके ये सारी बिट को हम 1 1 तक लेके जाएंगे ताकि हमें सारी रेंज मिल जाए। ये वाली बिट तो फिक्स हो गई, ये वाली जो बिट्स हैं वो हमारे पास फिक्स्ड हैं। स्टार्टिंग की 5 बिट फिक्स्ड है, बची हुई 11 बिट्स को हम 0 0 से लेके 1 1 रख सकते हैं। अब आप देखो कि इससे एड्रेस रेंज ये वाला और ये वाला, ये रेंज क्या आएगा। हेक्साडेसिमल पूछा है, हाँ हेक्साडेसिमल पूछा है, तो हेक्साडेसिमल आपको पता है कैसे निकालते हैं बाइनरी में? बाइनरी से हेक्सा कैसे निकालते हैं? हर एक चार चार बिट का कॉम्बिनेशन ले लो और चार चार बिट के कॉम्बिनेशन को आप हेक्सा में तब्दील करा दो। अब अगर 16 बिट का एड्रेस है तो 4 बिट राइट से लोगे या लेफ्ट से लोगे, बराबर बराबर चार चार के ग्रुप बन जाएँगे। बना लेते हैं 1100 इज सी। कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा। 1100 12, 12 आ जाएगा सी। फिर आया 1 और उसके बाद 3 0, 1 और 3 0 क्या होता है 8, फिर उसके बाद और 0 और और 4 0, फिर यहां पे 1100 आ जाएगा सी, फिर आया 4 बार 1 एफ, फिर 4 बार 1 एफ, 4 बार 1 अब एफ। ये कैसे करते हैं इसको भी मैंने प्री रिक्विजिट में समझाया है। मेरे को लास्ट ईयर बहुत प्रॉब्लम आई, मैंने पढ़ाया स्टूडेंट्स को, उनको ये कन्वर्जन नहीं आ रहा, सर हमको डिकोडर ही नहीं पता क्या है, मल्टीप्लेक्सर नहीं पता क्या है। तो पहले मैंने तुमको ये सब सिखाया कोर्स कर शुरू करने के पहले, एक प्रीरिक्विजिट 2 लेक्चर रिकॉर्ड किए बड़े बड़े, खूब डिटेल में समझाया नंबर सिस्टम कैसे काम करता है, तब जा तक जाके मैं यहां आया, नहीं तो मेरी प्रॉब्लम हो जाती, तुमको नहीं समझ में आएगा, मैं टेंशन में। अभी समझ में आया? ये रही एड्रेस की रेंज जो इस पर्टिकुलर Chip Select के थ्रू इनेबल हो सकती है, C eight double zero to C triple F, option A is correct. अगर आपको ये मेथड पता होती कि करना क्या था, कैसे करना है, तो बड़ा सिंपल हो जाता, बट ये समझना ही तो gate में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा। जब इसी टाइप के क्वेश्चन gate में आते हैं ना तो बड़ी टेंशन होती कि कैसे करेंगे। यही क्लासरूम में करेंगे तो बड़े आसानी से हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि टेंशन कम है, कोर्स के टच में हो तुम लोग, एक ही कोर्स पढ़ रहे हो, वहां पे पिछला क्वेश्चन आपका टीओसी से आया, अगला coa से आ गया, उसके नेक्स्ट वाला मैथ से आ गया। इतने सारी चीजें एक्सेस करोगे दिमाग में तो डेफिनेटली टेंशन तो बढ़ेगा, एक्सेस थोड़ा स्लो होगा, मुश्किल होगा, प्रॉब्लम आ जाती है। 12-13 सब्जेक्ट के एक साथ क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत हो ही जाती है। आंसर आ गया, ठीक है। चलिए, तो gate 20 का 19 का ये क्वेश्चन था। gate 20 का क्वेश्चन जो मेमोरी के डिकोडर, इस डिकोडर से रिलेटेड है, वो क्वेश्चन भी आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। और जब क्लास में क्वेश्चन सॉल्व हो जाए आपसे, देख के आपसे बन जाए ये क्वेश्चन, तो मुझे कमेंट में आके जरूर बताइएगा कि आपसे वो क्वेश्चन बन गया और आप बड़े खुश हैं कि वो इस टाइप के अगर क्वेश्चन अगली बार gate में आएंगे तो हम बना देंगे इजीली।
चलिए, तो आज का क्लास खत्म हुआ। कल हम बहुत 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 इंपॉर्टेंट एक टॉपिक के बारे में काम बात करने वाले हैं कि एक कंप्यूटर सिस्टम में अगर मल्टीपल चिप्स होंगी तो वो कैसे अरेंज होंगी, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, हाइब्रिड। बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है और इस टॉपिक में बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम कल करने वाले हैं, तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत कंसेप्चुअल भी है। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे डी रैम में रिफ्रेश कैसे होता है उस बारे में, एसोसिएटिव मेमोरी, और फिर हम स्टार्ट करेंगे लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस और कैश, जो कि हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। अगर किसी को भी अच्छा सही स्टडी प्लान चाहिए, सिस्टमेटिक लर्निंग चाहिए, तो अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ। अनअकैडमी प्लस पे आपको मिलेंगी live classes, daily practice problems, weekly quizzes, doubt solving, crash courses, Hindi English batches, rank improvement batches. इनके अलावा अगर आपको और ज्यादा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की तरफ चले जाओ, जिनमें प्लस के बेनिफिट्स के अलावा आपको पर्सनल कोच का बेनिफिट मिलेगा, जो आपको preparation strategy, customise study plan देंगे, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक करवाएँगे, आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर मिलेंगे, पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस होगा और, और भी बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे जो आपके पर्सनलाइज्ड और कस्टमाइज्ड प्रिपरेशन के लिए हैं। किसी भी टाइप का सब्सक्रिप्शन आप लेंगे, कोड तो आपको याद ही है, ये कोड यूज कर लेना वीदीप टेन, ताकि आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाए। एक पर्टिकुलर ऑफर है जो थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक है कि अगर आपने सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन लिया अनअकैडमी प्लस का, तो थ्री मंथ्स का सब्सक्रिप्शन आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा फ्री में, एब्सोल्युटली फ्री। तो ये आप एंजॉय कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक, उसके बाद ऑफर बंद हो जाएगा। और अनअकैडमी प्लस के सब्सक्रिप्शंस के प्राइसेस भी बढ़ने वाले हैं, तो अगर आप लोग जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो आपकी लर्निंग जो है वो हो जाएगी टॉप क्लास ऑफ कोर्स, और आपको ज्यादा हाइक्ड प्राइसेस भी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरे तो वैसे तो रिकमेंड करता हूं कि आप लोग बड़ा सब्सक्रिप्शन लें ताकि आप लंबे टाइम तक स्टडी कर पाएं अपने दूसरी एग्जाम्स की, अपने आने वाले अपकमिंग पेपर्स की और इंटरव्यूज की, etcetera etcetera, from the best quality educators, the top educators. अगर आप लोगों को अनअकैडमी पे, ओहो ये तो अब हो गया खत्म। नेक्स्ट, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन आपको चाहिए ज्यादा डिस्काउंट के साथ में, तो आप अनअकैडमी के कॉम्बेट को लिख सकते हैं। स्कॉलरशिप टेस्ट है, हर संडे को इलेवन ए एम होता है, नेक्स्ट संडे को इलेवन ए एम होगा। इसके लिए एनरोल करने के लिए लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, जाके क्लिक करके और एनरोल कर दो यूजिंग दिस कोड, आपको अप टू हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मिल सकता है अनअकैडमी प्लस के सब्सक्रिप्शन पे। कुछ नई बैचेस भी स्टार्ट हुई हैं और नई और भी होने वाली हैं, तो आप अगर पढ़ना चाहते हैं इन टॉप क्लास एजुकेटर्स के थ्रू या उनके साथ में, तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन लेके और आ जाइए प्लस पे, और फिर देखते हैं, क्योंकि हम सबसे ज्यादा मेहनत हमारे प्लस के स्टूडेंट्स के साथ नहीं करते।
ये है टेलीग्राम चैनल जहां पे आपको पीडीएफ मिलेगी लेक्चर की और हमारे अनाउंसमेंट मिलेंगे, ज्वाइन कर लो। और ये वाला यूट्यूब चैनल को फॉलो कर लो। कैसे करोगे फॉलो, कैसे करते हैं यार? सपोर्ट करो by liking and sharing, subscribe कर लो चैनल को, टर्न ऑन कर लो नोटिफिकेशन और सीखते रहो बहुत सारा। ये हैप्पी लर्निंग मेरा कोट है, मैं इसलिए लेके आता हूं ताकि आपको लर्निंग मैं अपनी तरफ से प्रोवाइड करवा पाऊं, वो तो ठीक ही है, आपकी तरफ से भी कमी ना आए लर्निंग की, ताकि आप अपनी बेस्ट क्वालिटी लर्निंग कंटिन्यू करते रखो। See you in the next session, मिलते हैं आपसे, तब तक have a great day, happy learning, bye bye everybody.